नमस्ते, मैं प्रकाश मणी, वेलकम स्यू इन पी एम स्क्वीजीन थन का मुसम चल रहा है और ऐसा कहा जाता है कि थन के मुसम में खाया हुआ पूरे साल हमें काम में देता है तो चलिए आज हम कुछ बहुत ही हल्दी सा बनाते हैं इसलिए आज हम बना रहे हैं शुगर फ्री ड्राइफुट लड्डू तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले हम ये खजूर इनको मिक्सी में पीस लेते हैं मिक्सी में पीसने से पहले हमने इन खजूर के बीज चक्कु से निकाल दिया है ये देखी बीज निकले हुए खजूर को हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है अब हम मिक्सी में इसको पीस लेते हैं थोड़ा दरदरा ये देखी हमने इसको मिक्सी में दरदरा पीस लिया है हमने चम्मच से इस तरह से हिलाते हुए एक दो बार करते हैं इसको मिक्सी में पीस लिए अब हमने पैन को हीट होने के लिए रख दिया है और इसमें हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच देशी घी इसको पिगलने देते हैं और अच्छा थोड़ा गरम होने देते हैं हमारा घी मैल्ट हो चुका है थोड़ा गरम हो चुका है अब इसमें हम एक एक करके ड्राइफ्रूट्स डालेंगे ड्राइफ्रूट्स को फ्राइ करने के लिए हमें घी बहुत जादा गरम नहीं चाहिए हमने गेस का फ्लेम लो कर दिया है यह हाफ बाउल बदाम आलमंड आप बाउल कसा हुआ कोकोनेट इन सबको अच्छे से फ्राइब कर लेंगे यह देखिए हमने सारे नट्स को दो तिन मेट तक लगातार चलाते हुए थोड़ा कंची होने तक फ्राइब किया है देखिए थोड़े से गोल्डन ब्राउन भी हो गए है और हमारी दाक या फिर आपिश्मिश भी अच्छे से फूल गई है अब इसमें हम ढालेंगे कोर्सली ग्राइनागे खजूर यार्ड् coalition गया गए एकवल दालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए, मद्धी-मद्धी आज पर हमने डेट्स को भी ड्राइफूट्स में मिक्स कर दिया, अच्छे से, इसमें से बहुत अच्छी खुश्बू भी आ रही है, अब हमारा यह मिश्र लड्डू बनने के लिए रेडी है, गेस का फ्लैम ओफ कर देते हैं, इसको सा मिश्रण हातों पर लेंगे, आपको जित्ता भी बड़ा लड्डू बनाना है, उतना मिश्रण लीजिए, और हातों से इस तरह से इसका लड्डू बनाएगा, अच्छे से दबाते हुए उसका लड्डू बनाएगा, यह देखिए, हमारा लड्डू रेडी है, इसी तरह थोड़ा सा ओर डाल दीजिए, आप ट्राइग कीजिए इसे इसे बनाना बहुत आसान है और यह बहुत ही कम टाइम में बहुत अच्छे से रेडी हो जाते हैं, और यह खाने में भी बहुत टेस्टी और हेल्थी होते हैं, थैंक यू